दो काली तीन गोरी बहु का ससुराल में घुंगट उसकी दो काली बहु दर्वाजे पर ही खड़ी रह जाती है लगता है मा तुम्हारे बारे में भूली गई है चलो कोई बात नहीं तुम भी अंदर आओ और इसे अपना ही घर समझो अरजुन और विपन दोनों अपनी दोनों पत्नियों को घर के अंदर ले आते हैं जिसके बाद एक तरफ तो दुर्गेश्वरी अपनी तीनों गोरी बहुओं को उनके कमरे में ले जाती है तो वहीं अरजुन और विपन दोनों अपनी पत्नियों को अपने कमरे में ले जाते हैं तुम ठक गई होगी थोड़ी दिर रैस कर लो उसके बाद तो शादी की अभी बाकी की रस्में भी करनी है इतना कहकर विपन महा से चला जाता है कुछ देर बाद पाचो बहु फ्रेशो कर अपनी सास के पास आ जाती है दुरगेश्वरी अपनी दोनो काली बहुँ को देखते ही मुँ बना लेती है और उनसे कुछ नहीं कहती तो वहीं दूसरी तरफ वो अपनी गोरी और सुन्दर बहु को देखते ही खुश होती है और उनसे कहती है अरे देखो तो सही कितनी सुन्दर और प्यारी लग रही हो तुम तीनो चलो अब अपनी रसोई की रस्म के लिए चलो अपने हाथों से बढ़िया-बढ़िया बना कर खिलाना दुरगेश्वरी अपनी तीनो गोरी बहूं को रसोई में ले जाती है जिसके बाद दोनों काली बहू आपस में बाते करती है आखिर मा जी हमारे साथ ऐसा विहवार क्यों कर रही है वो हर एक रसम में हमारी गोरी बहनों को ही पूछ रही है पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है ल पता नहीं कैसे ये दोनों काली कलूटी इन तीनों की बहने हैं, अगर मेरा बस चलता तो इन दोनों को अभी इस घर से निकाल फेकती है, लेकिन क्या करूं, इतने अमीर घराने से रिष्टा तोड़ भी तो नहीं सकती, क्या एर चोड़ो, इन दोनों को घर के अंदर बिठा क पर तो नहीं रख सकती, इनको इनके लायक काम बताना ही होगा, दुरगेश्वरी ऐसा सोच कर उन दोनों के पास जाती है, और उन दोनों से कहती है, तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रही हो, और ऐसे क्यों बैठी हो, क्या तुम्हें नहीं पता कि शादी के बाद घूंगट करके रहना चाहिए, माफ कीजे जिक Curmaji, हमारी मा नहीं है, इसलिए हमें कुछ ज्यादा नहीं पता, अगर आप चाहती हैं तो हम गुगट कर लीते हैं, दुरगेश्वरी के कहने पर दोनों बहने गुगट कर लेती है, जिसके बादु दुरगेश्वरी उन दोनों से कहती अच्छी बात है कि तुम दोनों ने घूंगट कर लिया अब तुम्हारी शेकल कोई नहीं देख पाएगा चलो अब जाओ तुम घर के सारे काम करो यानि कि साफ सफाई देखो कितने जाले लग रहे हैं घर में ये सब साफ कर तो तुम्हारे लिए बस यही काम है बागी तो ख क्यों अरे तुम तो जानती ही हो ना इस घर की हम दोनों बड़ी बहु हैं अगर हम ही बिना घूंगट के रहेंगे तो बाहर की ओरते हमारी सास को कितनी सारी बाते सुनाएंगी महिमा कोयल की बात सुनने के बाद कुछ नहीं कह पाती जिसके बाद दोनों बहने मिलकर घर की अच्छे से साफसफाई कर देती हैं दोनों बहने सारा दिन घुंगट करके रहती जैसे ही उन दोनों को तीनों गोरी बहने खाना बना कर तयार कर देती हैं वह तीनों अपनी दोनों बेहनों को बुलाने के लिए जाती हैं। अरे, आप दोनों कहां थी? हम कब से आपको ढून रहे हैं? आप दोनों को पता है, आज हमने अपने हाथों से खाना बनाया है, वो भी आपके बिना मदद लिए। कोयल की बात सुनने के बाद उसकी तीनों गोरी बहने कुछ नहीं कह पाती हैं। कुछी देर में खाने की टेबल पर दुर्गेश्वरी के पाँच बेटे और दुर्गेश्वरी बैट कर खाने लगती हैं। वहीं उसके पास उसकी तीनों गोरी बहू और उसकी दोनों काली बहू जो की घुंगट करके खड़ी होती है। आरे वह, क्या खाना बनाया है, एकदम ला जवाब, इतना स्वादिष्ट खाना तो मैंने पहले कभी नहीं खाए, तुम तीनों के हाथों में तच जादू है जादू सही का मा, ये देखो, कितनी स्वादिष्ट खीर बनाई है और ये गाजर का हलवा तो और भी जाद अस्वादिष्ट है, मज़ा ही आ गया किर्ती, वहाँ क्यों खड़ी हो, तुम तीनों भी खाने की टेबल पर बैट कर खाना खालो हाँ, हाँ, सही कहा, तुम तीनों भी बैट कर खाना खा सकती हो दुरगेश्वरी के कहने पर कोयल और महिमा की तीनों छोटी बैट खाने की टेबल पर बैट कर खाना खारी ही होती है जिसके बाद कोयल और महिमा भी टेबल पर बैटने ही वाली होती है, कि तब ही दुरगेश्वरी उन्हें देख कर टोक देती है अरे तुम दोनों यहां क्या कर रही हो यहां बैटोगी तो हमें खाना परोसेगा कौन अब तुम्हारी चोटी बहन खाना खा रही है तो तुम्हारा फर्ज बनता है कि तुम दोनों खड़े होकर हम सबी को खाना परोसो इसकी क्या जरूरत है माजी ये तो हमारी बहने हैं हम खुद ही इनके लिए खाना परोश सकती है समायरा ऐसा कहकर टेबल से उठ जाती है और वह वहाँ अपनी बहन को बिठा देती है ऐसे ही वो तीनों अपनी दोनों बहनों को बिठा कर उन्हें खाना परोस्ती हैं उनका एक दूसरे से तना प्यार देखकर दुर्गेश्वरी अपने मन ही मन जलने लगती है अगर ऐसा ही रहा तो मैं इन पाचों से सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कैसे करवाऊंगी मुझे कोई ना कोई तो रास्ता ढूणना ही पड़ेगा दुर्गेश्वरी को अपनी पाच बहु से केवल प्रॉपर्टी का ही लालच था जिसके चलते वो किसी भी तरह अपनी पाच बहु से प्रॉपर्टी के कागस पर सिगनेचर करवाने की कोशिश करती है इन पाचों का एक साथ सिगनेचर करना तो बहुत बड़ी बात है लेकिन अगर मैं एक एक करके इन से सिगनेचर करवाऊं तो इन्हें पता भी नहीं चलेगा दुर्गेश्वरी ऐसा सोच कर सबसे पहले अपनी तीनों गोरी बहु को जूटे पेपर के नाम पर प्रापर्टी के पेपर पकड़ा देती है और उनके उपर उनके सायन ले लेती है ऐसे ही अपनी दोनों बड़ी बहु के साथ वो करने वाली होती है लेकिन वो सबसे पहले एक एक पेपर चेक करती है जिसके चलते उन्हें ये समझा जाता है कि ये कोई मामूली पेपर नहीं बलकि उनकी ही प्रॉपर्टी के पेपर होते हैं ये क्या माजी इसका मतलब आप ये शादी पैसों के लालच में कर रही थी लेकिन मुझे तु लगा था कि हम दोनों के चहरे के वज़े से आपने हमारे साथ ऐसा विहवार किया तुम दोनों बहनों ने अपनी शकल भी देखी है कभी जिन्दगी में तुम जैसी लड़कियों से कौन शादी करेगा मैं तो बिलकुल नहीं चाहती थी लेकिन क्या करो इतनी प्रापर्टी के हकदार सिर्फ तुम पांचों बहने ही हो तो मैंने सोचा जब तुम्हारी शादी मेरे घर हो जाएगी तो सब कुछ मिल जाएगा ये सब दुरगेश की सारी बाते परदे के पीछे उसके पांच बेटे और तीनों गोरी बहु सुन लेती हैं जिसके बाद उन सभी को दुरगेशवरी की सच्चाई से बहुत दुख होता है मुझे नहीं पता था कि इन सब में तुम सारे मिले हुए हो खेर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे तुम दोनों के चेहरों के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए थी और मुझे तुम दोनों माफ कर दो आइंदा मैं कभी भी प्रॉपर्टी के बारे में नहीं सोचूंगी महिमा और कोयल दोनों ही अपनी सास को माफ कर देती है जब से इस घर में आई हो तब से ही सिर्फ एक ही चीज के लिए तरस रही हो कि आप हम दोनों को अपनी बहु स्वीकारेंगी तुमने बिलकुल सही का मज़े तुमारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था आज से मैं तुम्हें अपनी बहु स्वीकारती हो उस दिन के बाद से दुरगेश्वरी अपनी दोनों काली बहुओं को अच्छे से संभाल लेती है और उनके सर से घुंगट उठा देती है अब वह पाचों बहने एक ही ससुराल में खुशी खुशी रहने लगती है पूजा की शादी एक बहुती अमीर परिवार के लड़के राकेश से हो जाती है शादी के बाद पूजा अपने बड़े से घर में अपने ससुराल में थी पूजा बहुती गरीब परिवार की बेटी थी पूजा के ससुराल में उसकी सास रुपाली जो पूजा और आकेश की शादी से नाखुश थी पर पती शामू की जद के आगे रुपाली ने अपने घुटने टेक दिये शादी के दो दिन बाद पूजा अपनी सास के लिए चाए ले आती है रुपाली जैसे ही चाए पीती है तब ही वो चाए पूजा के उपर फेक देती है गवार कहिंकी तुझे चाए बनाना भी नहीं आता ना उसमें चीनी का मजा है ना पत्ती की मुझे माफ कर दीजे माजी मैं दुबारा से आपके लिए चाए बना देती हूँ कोई जरुवत नहीं है गरीब कहिंकी मानवी बहु तुम मेरे लिए चाए ले आओ और सुन पूजा पूरे घर की अच्छे से सफाई कर और एक बात कान खोल कर सुन ले अगर मेरे घर के महंगे सोफे पर तुने बैटने की हिम्मद भी की ना तो तुझे इस घर से ही बाहर निकाल दूगी मैं जाया से पूजा उदास ओकर घर में सफाई करने लग जाती है थोड़े समय बाद रुपाली की बड़ी बहु मान भी रुपाली के लिए चाय ले आती है माजी ये पूजा तो बहुत ही गवार है नेके उसका पहनावा कैसे नौकरू की तरह है फटी पुराने कपड़े पहन कर इस घर में घूम रही है इसके माईके वालों ने से कपड़े भी नहीं दिये थे क्या आस पडोस वाले अगर इस पूजा का ऐसा अवतार देखेंगे तो क्या कहेंगे कितने बड़े घर की बहु ऐसी फटीचर पाता नहीं तुम्हारे ससुरजी को इस गरीब पूजा में क्या दिख गया था जो इसे अपने घर की बहु बनाला है इधर पूजा घर की सफाई कर रही थी तबी पूजा के माता पिता आलोक और अनीता पूजा क के माता पिता बहुत ही गरीब थे उन्हें देखकर पूजा बहुत खुश हो जाती है अरे मा पिता जी आप दोनो आईए आईए पूजा अपने माता पिता को घर के अंदर ले आती है घर में सोफे पर रुपाली और मानवी दोनों बैठे थे आलोक और अनीता को देखकर र दाद आई तो चले आए, ये लिजिए, हम आपके लिए मिठाई लाए हैं। अनीता और आलोक की आँखों से आसू निकलाते हैं, पर बेटी का ससुराल देखकर वो दोनों खामोश रहें। ये देखकर पूजा भी रोने लगती है। माँ पिता जी, मैं आपके लिए पानी लाती हूँ। नहीं बिटिया रहने दे, बस तुझे एक बार देखने की इच्छा थी, इसलिए यहाँ चले आई। अच्छा सम्धन जी, हम चलते हैं। हमारे आने से अगर आपको तकलीफ हुई हो तो हम बाफी चाहते हैं। इतना कहकर दोनों पूजा के ससुराल से चले जाते हैं। अपने माता पिता का इतना अपमान देखकर पूजा बहुत रोने लगती है। अपनी सास के मुझे से ऐसी बाते सुनकर पूजा और रोने लगती है। दिन प्रते दिन पूजा के साथ उसके ससुराल में इसी तरह का बरताव होता रहा। कोई उसके साथ बैट कर खाना भी नहीं काता था। ना पूजा को कोई अपने पास बैटने देता था। एक दिन राकेश, पुलदीप, शामू घर में हडबढाते हुए आते हैं। तीनों की ऐसी हालत देखकर घर के सभी सदस से हैरान हो जाते हैं। जी क्या हुआ? हाँ पिताजी से बहुत बड़ी गलती हो गई है। फैक्टरी का जो अर्बो रुपאी का माल पिताजी ने अपने गो-डाउन में रखा था उसमे आग लगने कि वजा से फैक्टरी का वो सारा माल चल कर खाक हो गया है। क्या जल कर खाक हो गया पर कैसे पता नहीं रूपाली ये सब कैसे हुआ अचानक आग लग गई और सब जल गया मैंने आपको पहले ही कहा था पिताजी इतनी बड़ी जिम्मेदारी अपने कंदों पर मत लीजिए पर आपने मेरी एक नहीं सुनी ये बात सुनकर सारे परिवार में मातम चा गया था थोड़े समय बात फैक्टरी वाले घर आकर शामू के पूरे परिवार को घर से धक्का देकर बाहर निकाल देते महलो में सोने वाले आज रास्ते के बिखारी बनकर रह गये थे जेब में एक पैसा नहीं था नपास में कोई सामान था मान भी बहू हम तेरे माईके चलते हैं न जब तक हमारे हाला ठीक नहीं हो जाते हम वही रहेंगे अरे नहीं नहीं माजी मेरे माईके वालो को क्यों परिशान कर रहे हो आप वो पहले ही अपनी परिशानी में जी रहे हैं हम भानी जाएंगे, ये बात सुनकर रुपाली रोने लगती है, चलिए हम सब, मेरे माई के मेरे गाउं चलते हैं, मेरे माता पिता हम सब का बहुत अच्छे से खयाल रखेंगे, पूजा की बात सुनकर शामू सब को पूजा के माई के ले जाता है, पूजा अपने माता पिता अरे अनीता ये पानी मत दो, बिटिया के ससुराल वालों को फ्रिज का ठंडा और ताजा पानी पीने की आदत है, रुखो मैं अभी सब के लिए गाउं की दुकान से ठंडा फ्रिज का पानी ले आता हूँ आलोग दोड़ता हुआ जाता है और एक हजार रुपे का उधार बिसलेरी का ठंडा पानी ले आता है, ये देखकर पूजा के ससुराल वाले शर्मिन्दा हो जाते हैं आलोग भाई, इतना महगा पानी लाने की क्या जरूरत थी, क्यों आपने इतनी तकलिफ की, हम पी लेते मटके का पानी अरे नहीं नहीं समधी जी, आप लोग हमारी बिठिया के सस्राल वाले हैं, हम आपको यहां किसी विचीज की तकलिफ नहीं होने देंगे ये बात सुनकर रुपाली की आँखों में आसु आ जाते हैं, रात का समय, आलोग अपने गाउं की एक दुकान से किष्टो पर एक बड़ा सा एसी खरीद कर लाता है और अपने घर में लगाता है पिताजी, ये एसी कहां से लाए आप? आपके पास तो इतने पैसे नहीं रहते बेतिया, ये एसी तेरे पिताजी किष्टो पर लाए हैं, तुम्हारे ससुराल वालों को एसी में सोने की आदत है न, तो हम उन्हें गर्मी में कैसे सुलाते? ये बात रुपाली चुपके से सुन लेती है, और ये सुन कर वो बहुत शर्मिंदा हो जाती है चलिए, आप सब यहां आराम से एसी में सो जाईए अगर किसी चीज की जरूरत हो, तो हमें बता देना, हम यहीं बाहर आंगन में सो रहे हैं क्या? नहीं ससुल जी, आप बाहर आंगन में मत सोईए एक तो इतने घरीब होने के बाद, आपने हमारी लिए इतना महंगा ठंडा पानी लिया और अब इतना महंगा एसी भी लाए, ताके हमें गर्मी से ना सोना पड़े आप इतनी तकलीफ मत कीजिए, प्लीज ससुल जी, हमें अच्छा नहीं लग रहा, आपको ऐसे तकलीफ देना अरे इसमें तकलीफ की क्या बात है, आप सब चिंतावन कीजिए, बलकि मुझे तो खुशी हो रही है कि हमें आप सब की सेवा करने का अफसर मिला है, चलिए, चलिए आप सब सोजाईए अपनी बहु के मायके वालों का ऐसा प्यार देखकर शामू का परिवार बहुत खुश हो जाता है, धीरे धीरे दिन गुजरते गए आलोक और अनीता पूजा के ससराल वालों को बढ़िया बढ़िया पक्वान बना कर खिलाने लगे, उनकी बहुत अच्छे से खातरदारी करने लगे एक दिन आलोक अपनी पत्नी अनीता के सोने के कंगन बेच कर, किष्टों में एक फ्रिज ले आता है, ताकि पूजा के ससराल वाले ठंडा पानी पी सके ये देखकर रुपाली रोते हुए कहती है, मुझे माफ कर दीजे समधन जी, समधी जी अनीता और रुपाली दोनों गले लिपट कर रोने लगते हैं, और कुछ दिन बाद ही कुलदीप और राकेश को फिर से फैक्टरी में काम करने का मौका मिल जाता है, और वो एक बड़ा सा घर रेंट पर लेकर अपने परिवार के साथ उस घर में रहने लगते हैं, तभी रुपाली अपने बेटों से पैसे लेकर पूजा के माता पिता को नया फ्रिज, एसी और कई सारी चीजे खरीद कर देती हैं, जिसके बाद सब कुछ अच्छा हो जाता है